दोस्तों अपने Micromax का तो नाम सुना ही होगा दोस्तों Micromax एक Indy smartphone brand company है जिसके smartphone पहले जादा बिका करते थे feature phones जो keypad phones होते है वो बहुत जादा बिका करते थे लेकिन stiff competition के वज़र से यानि की Realme, Xiaomi, Vivo, Oppo और बहुत सारी company जो है वो market में आ गई जिसके कारण Micromax को जो है यहां पर stiff competition का फेस करना पड़ा जिसके कारण Micromax की जो smart phones है या फिर normal keypad phones जो है उसके जो selling है वो कम हो गई यहां पर तो दोस्तों Micromax काफी दिनों से यहां पर हमें कोई smart phones प्रवाइड नहीं करता है और करता भी है तो हमको कोई information नहीं होता है इसके बार में क्योंकि हम हमेंसा Vivo, Oppo, and other smartphone foreign and smartphone brand की तरफ जाते हैं क्योंकि हमें वो सारे brands कम price point पे जादा specifications और अच्छे specifications के साथ हमें smart phones जो है वो provide करते हैं क्योंकि हम लोगों ने micromax को इतना जदा value नहीं दिया क्योंकि micromax की smart phones होते थे पहले वो value for money नहीं होते हैं हाला कि वो सस्प्रहूते थे लेकिन उसमें जो आपको spec 69 to make को मिलते थे वौब को पता है कि आपको ऊतने अच्छे खास श्यक्रादे के चामरे इतना scene को मिलता था एतना अच्र प्राइब कर रहा है तो अब दूस्तों माइक्रमेक्स ने आप डिसाइड किया है कि वह हमें स्मार्फोन प्रोवाइड करने वाला है प्राइस पॉइंट क्या होगा कैसे स्पेसिफिकेशन होंगे कितने स्मार्फों यहां पर देखने को मिलेंगे सब कुछ आज कि बात करने वाला है तो काफी दा यहां पे जो आवियान चला है तो यहां पर आत्म निरभर भारत का अभियान चला है उसके वज़र से Micromax ने भी डिसाइड किया क्योंकि Micromax एक Indian smartphone brand है, जिसके कारण Micromax ने डिसाइड किया है, कि वो हमें 3 smartphones प्रोइड करने वाली है, जिए हैं दोस्तों, 1 नहीं, 2 नहीं, 3 तीन smartphones, smartphone की बात कर रहा हूं, मैं keyboard phone की बात नहीं कर रहा हूं, smartphone प्रोइड करने वाली हैं, 3 smartphone और वो भी जो उसका price point है, दोस्तों, वो हम easily effort कर सकते, क्योंकि वो under 10K segment होगा, मतलब 10,000 के नीचे ही होगा, 3 smartphones जो है, वो 10,000 के नीचे आपको देखने को मिलेंगे, अब दोस्तों, बात यहां पर यह आती है, कि इसके जो specifications है, वो भी 10,000 के जैसे होनी चाहिए, फॉर एक्जांपल, 10,000 के नीचे, बहुत सारे smartphone से, जो market में available है, जो कि अगर specifications सही नहीं आता है, Micromax के तीनो smartphones में, अगर specifications उस हिसाब से नहीं आता है, तो market में और भी available है, smartphones under 10K segment, जो इसको competition दे सकता है, तो यहाँ पर Micromax को अच्छे specifications प्रवाइड करने होंगी, ऐसा नहीं कहा हूँ कि 10,000 के फोन में, 12,000 वाला specs प्रवाइड कर दो, कम से कम 10,000 वाले फोन में, 10,000 का जो specs होना चाहिए, वो तो at least Micromax को प्रवाइड करना चाहिए, तभी public Micromax के smartphones खड़ी देगी, और कोई पहले वाला issue देखने को नहीं मिलना चाहिए, hang वागेरा यह सब नहीं देखने को मिलना चाहिए, तो दोस्तों, यहाँ पर 3 smartphone जो लाँच होने वाली है, अंडर 10,000 के सेग्मेंट, यहीं 10,000 के नीचे, देखें, दोस्तों, इंडिया की स्मार्टफोन की यही खासियत होती है, यह जो प्राइस होता है, यह काफी सस्ता होता, आप कोई भी इंडिया स्मार्टफोन ब्रैंट सेर्च करो, आप प्राइस आपको कम दिखेगा, तो यही खासियत होती है, कि इंडिया है कि जो होगा इंडिया इंडिया की स्मार्फोन में हुटा हैं जो है। कितने सारे फीचर से सिफ 15 रुपे में अभी तो बीच में सस्ता भी हो गया था 700 रुपे में मिल गया था तो यह चीज यहां पर अच्छी लगती है मेरे को अब आप दूस्तों बताना कि आप वेट कर रहे हो यह नहीं कर रहे हो इन तीनो स्मार्फोन का एंड जैसी इसके पर कुछ स्पेसिफिकेशन आता है तो मैं आपको बता दूगा हाला कि अब तक कोई तीनो स्मार्फोन के डिजाइन वगेरा लुक वगेरा इससा कभी नहीं आया है आएगा तो मैं आपको डिफिरेटली बताऊगा दूस्तों इसलिए चैनल कुप कर दिए सब्स्क्राइब और बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर दिए ताकि आपको आने वाल इसको नोटिफिक्शन मिलते हैं चले जुस्तों मिलते हैं आगे